हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं Rishabh Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो भाई आपका तो पढ़ाई जबरदस्त चल रहा होगा, मैं मान के चलता हूं। अगर नहीं भी चल रहा होगा भाई तो भी उसको जबरदस्त करिए, एग्जाम कुछ ही दिन बचा हुआ है, है ना। तो हाँ चलो, मैं ये बोल रहा था कि एग्जाम सीरीज तो हमारा चल ही रहा है, साथ ही साथ अपना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितना भी वो भी हम दे रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हो, डेली प्रैक्टिस कर रहे हो और पढ़ रहे होंगे। लेकिन बीच में जो टाइम बच रहा है उसमें रिवीजन पर फोकस करो भाई, क्योंकि बिना रिवीजन के जितना भी पढ़ लो नया चीज़ कोई मतलब नहीं है। रिवीजन करिए, दो घंटे निकालिए, रिवीजन करिए, फिर आगे बढ़िए, फिर क्वेश्चन करिए, फिर रिवीजन करिए, मतलब रिवीजन किए बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते, ठीक है। तो रिवीजन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ये बताते हुए मैं इस आज लेक्चर का स्टार्ट कर रहा हूँ भाई, ठीक है। तो चलो आज स्टार्ट करते हैं। आज जबरदस्त चीज़ पढ़ने वाले बच्चों, हम जो बात कर रहे थे टेंथ science का, किसके बारे में बात कर रहे हैं बच्चों? आज हम बात कर रहे हैं टेंथ science का चैप्टर नंबर, नया चैप्टर है सर, कौन सा? एक तथा दो अंक के बारे में डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन के बारे में, जो कि चैप्टर नंबर आप कौन सा है भाई, चैप्टर नंबर एट है, जो कि यूनिट नंबर एट का। सर ये chapter number eight unit number eight कौन सा है भाई? देखो जैविक प्रक्रिया है जिसमें नियंत्रण एवं समन्वयन के बारे में बात करना है, मतलब जो कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन के जो आपका क्या है भाई प्रोसेस है, लाइफ प्रोसेस के अंतर्गत, जो कि चैप्टर नंबर अध्याय नंबर आठ है, इसमें बात करेंगे। नियंत्रण मतलब कंट्रोल कैसे करते हैं हम अपने बोन्स को, अपने माइंड को, इस पे बारे में चर्चा करेंगे, जो कि आपके चैप्टर नंबर आठ में दिया हुआ है आपके एस scert के इस क्या है भाई, इस चैप्टर नंबर आठ में, जो कि इंटरेस्टिंग चीज है। अभी इंटरेस्टिंग कैसे हुआ अगर मैं बात करूं तो देखो, अब अब जैसे हम बात करें, नेचुरली बात कर रहे हैं, अचानक से आप बात के दौरान कभी खांस दिए, है ना, तो ये भी प्रोसेस क्या है सर, इस पर नियंत्रण होता है कि नहीं होता, इस पर भी चर्चा करेंगे। फिर पता चलता है सर कि हम जो बात करते दौरान, जैसे मैं भी बात कर रहा हूं, मेरा दस से बारह बार पलक झपक रहा है, है ना, देखो ये ऐसा झपकता है, अभी कंटिन्यू झपका दिया तो आपको पता चल गया। लेकिन कुछ ऐसे प्रोसेस होते हैं सर कि अब जैसे मेरा नॉर्मल आंख खुला हुआ है, ठीक है, कुछ देर बाद देखता हूँ सर मेरा आंख बंद दिखाई दे रहा है, है ना, तो ये जो देख, ये प्रोसेस जो है नॉर्मल में चल रहा है, ठीक है सर, लेकिन अचानक से पलक झपकता रहता है, ये सब प्रोसेस क्या है, है ना, ये सब प्रोसेस पलक का झपकना ही नेचुरल प्रोसेस है, ठीक है सर, लेकिन ये क्रिया कौन सी है तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। जैसे कि मैं बोल दूं इसका आंसर अगर देना चाहे तो ये आ जाएगा किसके अंतर्गत, प्रतिवर्ती क्रिया के अंतर्गत आ जाएगी कि ये सब प्रोसेस होता रहता है सर हमारे बॉडी में, है ना। और, और कैसे, अब मैं खाना बना रहा हूँ, चलो अब मैं खाना बना रहा हूँ, अब खाना बना रहा हूँ तो मैं क्या किया हूँ, उसको मैं चूल्हे के पास या फिर आपकी गैस जो है, आपके गैस चूल्हा उसके पास ले गया, फिर अचानक से खाना बनाते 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 एक टाइम ऐसा आया कि मैं बीच में मेरा कॉन्सेंट्रेट भंग हो गया सर। फिर मुझे पता चलता है सर कि उतना टाइम में कुछ मैसेज देखा या फिर कुछ दोस्त आ गया, फिर मेरा हाथ जो है जैसे गया उसके पास में, तुरंत क्या हो गया, तुरंत क्या हो गया, <clears throat> खाना बनाते बनाते हाथ जो है वहां पर पहुंचा किसमें भाई, आपके जो कढ़ाई या फिर जो बर्तन है वहां पर पहुंचा, तुरंत गर्म हो, गर्म चीज से टकराया, फिर क्या होता है मेरा हाथ जो जलने लगता है, फिर मैं तुरंत हटा देता हूँ।
हो सकता है कि जब जलने लगे ऐसे तो मैं रख सकता हूं ना भाई, दो मिनट तीन मिनट रख दूं, लेकिन वो जलने लगा तो मैं तुरंत क्यों हटा दिया? क्या मेरा माइंड जो है तुरंत उसको हटाने के लिए एकदम रेडी था, या फिर एकदम दो सेकंड की जो घटना हुई उसके लिए कौन सा फोर्स लगा होगा मेरे अंदर में, या फिर क्या चीज आया होगा कि ये ऐसा किया हूं मैं? तो इसी के बारे में इस चैप्टर में डिसाइड करेंगे, इस चैप्टर में जानेंगे और प्रतिवर्ती क्रिया क्या होती है, ऐच्छिक क्रिया क्या होती है, अनैच्छिक क्रिया क्या होती है, इस बारे में जानेंगे भाई, ठीक है। तो यहाँ तक की बात समझ में आई, इस चैप्टर में क्या डिसाइड करना है, क्या पढ़ना है, क्या जानना है, ये सब तो देखेंगे। साथ में साथ जो एमसीक्यूज है और दो नंबर के जो क्वेश्चन है जो कि छोटे मोटे रूप में आता है इस चैप्टर से, क्योंकि बताया था मैं हर बार बोला हूँ, हर बार इस चैप्टर और यूनिट के बारे में बात किया हूँ। चूंकि ये आठ जो इकाई है उसके अंतर्गत मुझे तीन चैप्टर के बारे में पढ़ना है सर, सात, आठ और आपके चैप्टर नंबर जो चौदह है उसके बारे में पढ़ना है सर। चौदह I guess तेरह है या फिर चौदह है, मैं भूल रहा हूँ, है ना। तो तीन चैप्टर है सर जो कि जैविक प्रक्रिया करके ही पार्ट वन करके पार्ट टू पार्ट थ्री करके बना हुआ है, ठीक है बच्चों। यहाँ तक बात समझ में आई। अब हमने पूरा एक चैप्टर कंप्लीट कर रखा है जो जैविक प्रक्रिया के किसके बारे में, श्वसन, परिवहन और क्या भाई अपशिष्ट पदार्थ निकाल रहे थे, है ना, आप भोजन, पाचन तंत्र, इस सब के बारे में पूरा पढ़ लिए थे, जान लिए थे भाई, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डील कर लेते और कुछ को आपके लिए होमवर्क भी दे दिए थे और कुछ को स्किप कर दिए थे क्योंकि ज़्यादा डिस्कशन की जरूरत नहीं थी, क्योंकि लेंदी हो रहा था, आपको पता भी है इसके बारे में करके, है ना। तो ये सब के बात पढ़ लिए थे। अब हम पढ़ रहे थे कि आज पढ़ने वाले हैं किसके बारे में भाई, हम बात कर रहे हैं नियंत्रण एवं समन्वयन के बारे में, ठीक है बच्चों। यहाँ तक की बात समझ में आई। तो सर प्रतिवर्ती क्रिया, ऐच्छिक ऐच्छिक क्रिया है, अनैच्छिक क्रिया है, ये सब क्या होता है सर, तो इस चैप्टर में जान लेंगे भाई, है ना। तो चलो अब बात करते हैं एमसीक्यूज क्वेश्चन के, ये क्या होते हैं सर, देखते हैं क्या क्या है सर। निम्नलिखित में से कौन सा पादप जो है हार्मोन है। अब इसमें से हार्मोन कौन सा है, जो पादप जो है वो हार्मोन कौन है, दो सत्रह में पूछा गया था। तो इसका आंसर क्या होगा भाई, देखो क्या होगा, साइटोकाइनिन जो है वो ऐसा पादप है जिसमें जो हार्मोन है। बात समझ में आए बच्चों। अब देखो क्या क्वेश्चन है, तंत्रिका कोशिका की संरचना में यह नहीं पाया जाता। क्या चीज जो ऐसा है जो तंत्रिका कोशिका के अंतर कोशिका में नहीं पाया जाता भाई, डेंड्राइट है, केंद्रक है, एक्सोन है और एक्सोन है, सेलुलोज की केशिका कोशिका भीगती है। तो इसका आंसर क्या होगा भाई, ऑप्शन नंबर डी। इस पर चर्चा करेंगे भाई जब बड़े क्वेश्चन में जाएंगे तो, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चन था जो, जो कि क्या था भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और आया हुआ है पीवाईक्यू है। और देखिए सर क्वेश्चन, तो हमें पता चलता है सर कि मस्तिष्क में पाई जाने वाली एक ग्रंथि जिससे हमारी शरीर के हार्मोन्स स्रावित होता है और ग्रंथियों को नियंत्रण किया जाता है, तो कौन सा है भाई, इसका आंसर क्या होगा सर, इसका आंसर होगा, देखो भाई क्या आएगा इसका आंसर, पर देखो ये चार ऑप्शन है, यकृत, पीयूष ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि और पिनियल ग्रंथि। तो इसका आंसर होगा पीयूष ग्रंथि, जो हमारे मस्तिष्क में पाया जाता है सर, मस्तिष्क में पाया जाता है, जो कि हमारे सब हार्मोन्स को कंट्रोल करता है। बात समझ में आई। अब देखो क्या है, रात को जब हम सोए हुए होते हैं और यदि हमें मच्छर काटता है तो सोते हुए भी हम उस मच्छर को काटने में बचने का प्रयास करते हैं। इस क्रिया का नियंत्रण होता है, कहाँ होता है भाई? मेरुरज्जु द्वारा, पीयूष ग्रंथि द्वारा, मस्तिष्क द्वारा या पीनियल ग्रंथि द्वारा। तो इसका आंसर क्या होगा भाई? मेरुरज्जु द्वारा। मेरुरज्जु द्वारा होने वाला जो प्रोसेस है वो कहलाता है क्या भाई? ये वाली क्वेश्चन का आंसर है। अब बात समझ में आया भाई? ठीक है, अब देखते हैं कुछ और क्वेश्चन जो कि रिक्त स्थान में पूछा गया है सर। क्या है भाई? मेरुरज्जु खाली स्थान के लिए उत्तरदायी है भाई, प्रतिवर्ती क्रिया है होता है सर, जिसके लिए और उत्तरदायी है वो क्या है? मेरुरज्जु है भाई, प्रतिवर्ती क्रिया है जो इसका आंसर है। मैं आंसर देते जा रहा हूं जो कि 2020 में एबीसी में पूछा गया था। ठीक है, यहां तक बात समझ में आई। और दो, दूसरा क्वेश्चन, जंतु हार्मोन का निर्माण विशिष्ट नलिका विहीन ग्रंथियों में है, उन्हें क्या बोलते हैं भाई? उन्हें अंतःस्रावी, अंतःस्रावी ग्रंथियां बोला जाता है भाई, अंतःस्रावी ग्रंथियां बोला जाता है। बात समझ में आया। और क्या तीसरा क्वेश्चन क्या बोलता है? खालिस्तान द्वारा स्रावित होने वाले प्रमुख हार्मोन ऑक्सिन, जिब्रेलिन तथा साइटोकाइनिन है। अब देखो सोचो क्या है सर ये जो इतना जो नाम लिखे हो नया नया वो किसमें पाया जाता है? तो इसके बारे में डिस्कस किया हुआ हूं मैं, किसमें ऐप में अच्छे से किया हूं, लेकिन चलो फिर भी मैं बता दूं इसका आंसर क्या होता है भाई? पौधों में पाया जाता है ये क्या आपके प्रमुख हार्मोन जो ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन। ठीक है बच्चों, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पौधों में पाया जाने वाला है, पौधों में। ठीक है बच्चों, समझ में आया। तो ये है इस चैप्टर का कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब देखते हैं पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि क्यों कहा जाता है, इस पर आया था सर क्वेश्चन, क्यों इसको मास्टर ग्रंथि कहते हैं, क्यों ये मैनेज करता है, इस पर ये क्वेश्चन आया था, जिसके बारे में आपको चर्चा करूंगा, इसका अच्छे से बता दूंगा, थोड़ा देर बाद बता दूंगा। फिर भी देखो कब पूछा गया था, ये 2020 में पूछा गया था सर, इस पर चर्चा करेंगे। और देखो कुछ क्वेश्चन क्या आया था सर, ये देखो ये क्या दिखाई दे रहा है आपको, पौधा दिखाई दे रहा है, ये पौधा दिखाई दे रहा है सर, ये पौधा से कुछ क्वेश्चन आने वाले हैं। किन्हीं दो पादप हार्मोन के नाम लिखिए। अब पादप हार्मोन कौन सा है सर, पौधों से लेकर रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो क्या है सर, वो है आंसर क्या है भाई, जिब्रेलिन और ऑक्सिन, जैसा कि मैं, मैं अभी पीवाईक्यू में जो एक सर पढ़े थे, ये जो इसका आंसर है। ठीक है, बात समझ में आई। अब देखो कुछ क्वेश्चन और, और हार्मोन क्या है, हार्मोन क्या है सर, इसको भी बताइए। ये भी क्या है सर, ये एक ऐसा रासायनिक प्रोटीनी पदार्थ है जिनसे विभिन्न जैविक प्रक्रियाओं का नियंत्रण एवं समन्वय होता है। ठीक है बच्चों, ये समझ में आया, नियंत्रण समन्वय होता है, ये जो हमारे बॉडी में चलता रहता है और क्या होता है, इससे हमारा हर गतिविधि जो चलने का प्रोसेस होते रहता है, जिसके कारण हमें पता चलता है सर कि ये जो है जैविक प्रक्रिया के लिए नियंत्रण समन्वय कंट्रोल और क्या करता है भाई, कंट्रोल और कोऑर्डिनेट करता है, कंट्रोल और कोऑर्डिनेट करता है। अब आप बोलोगे सर ये हार्मोन क्या है, अब एक बार मतलब बेसिकली आप इजी वे में कैसे बता सकते हो, तो मैं बोलूँगा अब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, अब मैं पढ़ाते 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 मैं आपके वीडियो लेक्चर को ले गया एक घंटे और मैं आपको पीवाईक्यू कराया ही नहीं, आपको एक्सप्लेनेशन अच्छे से दिया नहीं। फिर आप सोचोगे कि सर ये जो बंदा पढ़ा रहा है या फिर जो ये सर पढ़ा रहा है वो मेरे को समझा ही नहीं रहा है, एक घंटा हो गया ढंग का।
तो आप क्या करोगे, सर ये वीडियो को मैं बदल ही देता हूँ, है ना, वीडियो को बदल देता हूँ, दूसरा देखता हूँ, या फिर दूसरे ट्विटर के पास जाऊंगा, या फिर मैं चुपचाप बंद कर दूंगा मोबाइल को, मैं अपने से पढ़ना चालू कर दूंगा, या फिर मैं घूमने चला जाऊंगा। तो ये आपके अंदर में कुछ रिलीज हो रहा है हार्मोन, वो एंग्री ला दे रहा है कि ये बंदा या फिर ये सर जो है मेरे को टाइम पास करा रहा है, या फिर ये मेरे को समझा नहीं रहा है। या फिर ये बोलूँ, आप अपने स्कूल में गए, स्कूल में जैसे गए आपको पता चलता है कि आपके जो सर जो टेस्ट लेने वाले थे वो नहीं आए, है ना, और या फिर आपके दोस्त जो टेस्ट में मदद करने वाले थे, चीटिंग करने वाले थे आप, वो नहीं आया, तो आपके अंदर में कुछ हार्मोनल रिलीज होने वाले हैं। मतलब एंग्री वाली जो हार्मोन्स आ रहा है, जो हैप्पी रहो खुश रहो कब, जब आप टेस्ट में हंड्रेड एंड हंड्रेड ला दो, या फिर हंड्रेड में आप ला दिए कितना भाई नाइन्टी एट ला दिए तो खुश हो गए। ये अलग बात है कि कुछ बच्चे नाइन्टी एट आया तो सर दो नंबर कैसे चुक गया, इसके बारे में बात बोलते हैं कि सर दो नंबर चुक गया, इसका मैं दुखी हूँ क्योंकि मुझे हंड्रेड और हंड्रेड चाहिए, बात की बात है, है ना। तो वो अंदर में खुशी वाली बात आती है, खुशी वाला हार्मोन है ना, वो जो चलता है वो भी क्या है भाई, एक प्रवृत्ति है जो कंट्रोल करता है आपके पूरे, आपके जो शरीर है, पूरे आपके ब्रेन है, पूरे आपके माइंड को कंट्रोल कौन करता है सर, हार्मोन ही कर देता है। बात समझ में आई, है ना। खुशी वाले मोमेंट रहे तो खुशी वाला हार्मोन चलता है, गम वाली बात चलते हैं तो सैड वाला चलता है, है ना। तो ये सब बात हुआ हार्मोन के बारे में। और क्या है सर, और कुछ क्वेश्चन है, अनैच्छिक क्रिया क्या होती है, इसके उदाहरण दीजिए। ऐच्छिक क्रिया क्या होती है इसको बताइए भाई, आप बताओ। और पूछता है इंसुलिन हार्मोन कहाँ से स्रावित होता है और यदि व्यक्ति के शरीर में यह ना हो तो क्या होता है, कुछ क्वेश्चन दिया गया है। अब ऐच्छिक क्रिया और अनैच्छिक क्रिया ये क्या होती है, इस पर चलते हैं। अब ऐच्छिक क्रिया बोलते ही पता चल रहा है सर कुछ चीजें ऐसा है जो इच्छा से चलती है, कुछ क्रिया ऐसे होती है इंसान द्वारा जिसके कंट्रोल हमारे ही हाथ में होती है। साफ साफ शब्दों में बोलूं, जैसे मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हो, आप चल रहे हो, आप लिख रहे हो, आप पढ़ रहे हो, आप खा रहे हो, आप नहा रहे हो, ये सब एग्जाम्पल्स कितने भाई ऐच्छिक क्रिया के, क्योंकि आप अपने इच्छा से करते हो, उस पर आपका कंट्रोल हो, उसमें आपका नियंत्रण रहता है। ये होती है ऐच्छिक क्रिया। अब अनैच्छिक क्रिया की बात आती है, सर कुछ चीज ऐसा है जिसको मेरे कंट्रोल ही नहीं रहता, बात करते करते मेरा आंख चार बार क्या हो गया भाई, चार बार क्या हो गया, पलक झपक दिया कंटिन्यू, बोलते बोलते मुझे खांसी आ गया सर, मैं गर्म बर्तन को छुआ तुरंत मेरा हाथ दूर हो गया, मैं गर्म में ही क्या होना चाहता था, मेरा हाथ को मैं गर्म में ही रखना चाहता था, मैं अपने आप को सजा देने वाला था कि मैं होमवर्क नहीं किया हूँ सर, मैं सजा दूंगा, गर्म बर्तन को छुए रहूंगा, है ना, ये आप सजा देने वाले हो, लेकिन फिर भी आप तुरंत हटा दे रहे हो, क्यों? क्योंकि आपको असहज महसूस हो रहा है, आपके ब्रेन में पूरा सिग्नल जा रहा है, आपके क्या भाई पूरा बॉडी पीयूष ग्रंथि जो मास्टर ग्रंथि है वहां पर सिग्नल जा रहा है कि हटा दो भैया, नहीं तो फिर आपका हाथ जो है क्या होने वाली है, आपके हाथ जो है खत्म होने वाली है, आप पेपर में लिखने वाला नहीं हो, है ना। लेफ्ट हैंड में लिखना चालू करोगे तो थ्री डेट में वायरस होते हैं ना, उसके तरह दोनों हाथ से लिखना प्रैक्टिस कर लीजिए फिर, है ना। तो ये सब थोड़ा मजाक कर रहा था मैं। हाँ तो क्या बोल रहा हूँ भाई, कुछ चीज़ में हमारे कंट्रोल नहीं होती जो अनैच्छिक क्रिया के अंतर्गत आती है, फिर तुरंत रिएक्ट कर देते हैं सर और तुरंत हाथ को बचा लेते हैं, ये हुआ अनैच्छिक क्रिया। बात समझ में आई भाई। अब देखो क्या है सर, इंसुलिन हार्मोन कहाँ से स्रावित होता है और यदि ये व्यक्ति के शरीर में ना हो तो ये क्या होगा, देख लेते हैं भाई। क्या बोलते हैं सर, इंसुलिन हार्मोन ये जो है मनुष्य के अग्नाशय में, कहाँ भाई, आपके पेनक्रियाज में, अग्नाशय में स्थित होती है और ये पाचन क्रिया के लिए बनने वाले rasaayan के अलावा इंसुलिन नामक जो एक हार्मोन बनाता है। बात समझ में आए भाई, मनुष्य के अग्नाशय में स्थित होता है। अब यह नहीं हो तो हमारा शरीर शक्कर का उपयोग नहीं कर सकता। इसके अनुपस्थिति में हमारे वृक्क है ना, आपकी जो किडनी है और रक्त में उपस्थित शक्कर, शक्कर को मूत्र के साथ बाहर निकाल देते हैं और हम मधुमेह के शिकार हो जाते हैं। मतलब क्या भाई, डायबिटीज, डायबिटीज का मेन जो रीजन होता है वो कहाँ से होता है सर, अग्नाशय से होता है। और ये सर, शर्करा मतलब शुगर, मतलब ज्यादा जलेबी खाने से जो दिक्कत होने वाली वो दिखाई दे रहा है बच्चों, ठीक है। तो ये बात समझ में आई। तो इस प्रकार हमने क्या डिस्कस कर लिया भाई, एक नंबर दो नंबर क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। अरे हम हमारा एक क्वेश्चन जो मास्टर ग्रंथि हुआ था उसका मास्टर तरीके से आंसर देने वाले थे, उस पर चलते हैं भाई, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि इसके पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि बोलते हैं, बोलते हैं क्यों सर? ये बोलूं अगर मास्टर बोला जा रहा है मतलब हर चीज मैनेज करता होगा, तो आपके शरीर में जितना भी अंतःस्रावी द्रव है, है ना, अंतःस्रावी जो ग्रंथियां है उसको पूरा मैनेज कौन करता है भाई, वो आपके क्या है भाई, वही पीयूष ग्रंथि करता है। जैसे कार्टिसोन बनाता है, उत्तेजित करता है कौन, आपके अधिवृक्क ग्रंथियां से, वो कौन करता है, वो करता है आपके पीयूष ग्रंथि के द्वारा होता है। और, और क्या करता है सर, थायरॉक्सिन का, उसको भी जो करता है थायराइड ग्रंथि में जो ले जाने का काम करता है, वो भी कौन करता है भाई, वो आपके जो राजा है, जो आपके हीरो है, कौन, कौन भाई, आपके पीयूष ग्रंथि है ना, पीयूष ग्रंथि कौन भाई, कौन, आपके पीयूष ग्रंथि। अरे पीयूष गलत लिख रहा हूं देखो, इरेजर, इरेजर, हाँ, पीयूष ग्रंथि जो है वो क्या करता है सर, वही जो है मास्टर का काम करता है पूरे ग्रंथियों में, है ना। पीयूष ग्रंथि वो क्या करता है सर, वही है जो है क्या हमारा राजा है, वही जो है मास्टर है, वही सब अंतःस्रावी ग्रंथियों को पूरा मैनेज करता है। थायरॉक्सिन, थायराइड ग्रंथि है ना, जिसके बाद ब-, ब-, मैं क्या बोला कि पूरा मैनेज करता है। जो मैनेज कर दे रहा है उसको मास्टर ग्रंथि नहीं बोलूंगा भाई। तो ये जो है दो नंबर से क्वेश्चन आ सकता है जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई। हाँ, मैं एक इंपॉर्टेंट चीज बोलने वाला था, बिल्कुल ये चीज़ ध्यान में रख लो आप बिल्कुल बच्चों, क्योंकि टाइम कम बचा है। टाइम कम बचा है तो सर हम इधर उधर टाइम पास कर ही नहीं सकते। हमारे पास जितना टाइम बचा है उसमें आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको जो तैयारी बचा क्वेश्चन वो तो करना ही है, लेकिन रिवीजन पे ज़्यादा जोर देना है। मैं हमेशा बोलते आया हूँ रिवीजन पे ज़्यादा जोर देना है, क्योंकि आज आप रिवीजन करोगे तब जाकर आप एग्जाम में पूरा परफॉर्मेंस दे पाओगे अच्छे से। क्योंकि बहुत सारे ऐसे एक्टिविटीज़ हुआ है, बहुत सारे ऐसे घटना हुआ है जिसमें बच्चे जो है रिवीजन ना करके क्या करते हैं, वहाँ जाके बैठ जाते हैं एग्जाम में और भूल के आते हैं। तो बिल्कुल आप रिवीजन करके जाइए। अगर आप बोले हो कि 10 चैप्टर में आप 9 चैप्टर करके गए है ना, तो एक चैप्टर को छोड़ दिए हो तो उसको छोड़ दो, लेकिन 9 चैप्टर को ढंग से पढ़ के रिवीजन करके जाना, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही करते हैं भाई, अब मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, इसके क्वेश्चन और करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट लेक्चर में बच्चों, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं। आज एक चीज़ जान लीजिए, ठान लीजिए, मान लीजिए, रिवीजन करना है सर, और रिवीजन करके ही मुझे शत प्रतिशत रिजल्ट लाना है। धन्यवाद बच्चों।